हाय फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का mission coaching center में। इस वीडियो में बात करेंगे प्रदूषण एवं रोग के बारे में डिस्कस करेंगे। एनवायरनमेंट का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं, प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन इसमें डिस्कस कर लिए जाएंगे। चलते हैं सीधे क्वेश्चन पे ही चलते हैं। पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया भैया, क्वेश्चन पूछा गया आपसे, कहता है क्या है, कहता है कि वाहन चालित स्वचालित वाहन निर्वातक निर्वातक का सबसे अविषाणु धातु प्रदूषक कौन सा है? तो लेड हो जाएगा। अविषाणु मतलब विषाणु नहीं होता है इसमें, लेड हो जाता है, ठीक है, लेड हो जाएगा। उसके बाद में स्वचालित वाहनों में एंटी नॉकिंग एजेंट के रूप में लेड का प्रयोग किया जाता है। धुएं के साथ विमुक्त ये लेड सबसे अविषाणु धातु प्रदूषक होते हैं। लेड के कारण केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, मस्तिष्क, पाचन तंत्र इत्यादि प्रभावित होते हैं, ठीक है भाई। कहता है क्या है, शरीर में क्वेश्चन क्या पूछा गया, कहता है कि शरीर में श्वास अथवा खाने से पहुंचा सीसा स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। पेट्रोल में सीसे का प्रयोग प्रतिबंधित होने के बाद से अब सीसे की विषाक्तता उत्पन्न करने वाले स्रोत कौन-कौन से हैं? तो ये प्रगलन इकाइयाँ जो भट्टियाँ होती हैं, पेन और पेंसिलें और पेंट, फिर फिर उसके बाद केस तेल या प्रसाधन सामग्रियाँ। तो इसका आंसर है एक और तीन का, मतलब प्रगलन इकाइयाँ और पेंट, ये वाला आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, कहता है कि कौन सी सही सुमेलित नहीं है। पारा कहता है, इधर देखो प्रदूषक दिए गए, इधर लिखे गए बीमारियां। कैडमियम से इटाई इटाई बीमारी होती है, एच सी से मिनी माता होता है, ये भी सही है। उसके बाद में नाइट्रेट से ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है, फ्लोराइड आयन से अपच होता है, नहीं ये गलत है। तो फ्लोराइड आयन की अधिकता से दांतों की बीमारियां होती हैं जिसे फ्लोरोसिस फ्लोरोसिस कहा जाता है। इस बीमारी में दांतों का बाह्य आवरण प्रभावित होता है, दांतों में पीलापन आ जाता है। अगला क्वेश्चन कहता है आपसे कि सामान्य प्रयुक्त उपयुक्त पदार्थ और इधर कहता है उसमें पाए जाने वाले संभावित अवांछनीय तथा विवादास्पद रसायन कौन से हैं। तो अच्छा भैया, तो इनको मैच कराना है, मतलब कहता है कि कौन सा युग्म विचार कीजिए कौन सही सुमेलित है। तो लिपस्टिक में सीसा पाया जाता है, शीतल पेय में ब्रोमीनित वनस्पति तेल होता है। अच्छा, फिर चाइनीज फास्ट फूड में मोनोसोडियम ग्लूटामेट होता है। तो मतलब तीनों सही है, ठीक है, एक दो तीन जो तीनों सही है। उसके बाद में अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। कहता है कि इधर वायु प्रदूषक दिए गए, इधर प्रभावित अंग दिए गए, इनको मैच कराना है। तो मैचिंग का इनको मैच ही कराना है। तो पहले चलते हैं भैया, तो एस्बेस्टास जहरीला पदार्थ है, इससे फेफड़े प्रभावित होते हैं। सीसा मानव शरीर में केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। पारे से उदर विकार होता है और कार्बन मोनोऑक्साइड से रक्त के हीमोग्लोबिन में समस्या होती है। तो इनको मैच करा लो यहाँ पर। क्या एस्बेस्टास धूल से फेफड़ा संबंधित बीमारियाँ होती हैं?
सीसा जो होता है, सीसा से मस्तिष्क का और पारा जो होता है एच जी होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड का तो इसमें लिख लो रक्त धाराएँ इसमें होता है, और बचा क्या, एच जी से उदर विकार होता है। ठीक है भैया, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन जस्ट फिर से मैचिंग का ही कुछ दिया गया है। कहता है क्या है, इधर प्रदूषक है, इधर प्रभाव, किस पे प्रभाव डालते हैं, तो मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड रक्त में घुलित कोशिकीय श्वसन को बाधित करती है, ठीक है, और हृदय को क्षति पहुंचाती है। नाइट्रोजन के ऑक्साइड मानव शरीर में कैंसर उत्पन्न करते हैं, धूल कणों से श्वास संबंधी रोग होते हैं। सीसा मानव मस्तिष्क और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। ठीक है, तो अब तो इसको कर लेंगे। सीसा केंद्रीय मानव तंत्रिका तंत्र, धूल कण से श्वास संबंधी बीमारियां, नाइट्रोजन के ऑक्साइड कैंसर उत्पन्न करते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड से लीवर और किडनी किडनी को क्षति होती है। कार्बन मोनोऑक्साइड का ऐसा कुछ लिखा था क्या, इसमें श्वसन कोशिकीय श्वसन को बाधित करती हैं और हृदय को क्षति पहुंचाती हैं, हृदय को क्षति पहुंचाती हैं, तो श्वास संबंधी रोग है, इसको ये हो जाएगा। ठीक है, मतलब फर्स्ट का सी, फर्स्ट मतलब सी ऑप्शन ही सही है, तो ठीक तो है, सामने सामने मैचिंग है इसमें। अगला कहता है कि हाँ, इधर यहाँ से कहता है कि कि कौन से महत्वपूर्ण प्रदूषक हैं जो भारत में इस्पात उद्योग द्वारा मुक्त किए जाते हैं। तो पहला इसका हो जाएगा सल्फर के ऑक्साइड, सही है, इस्पात उद्योग द्वारा निकलते हैं। नाइट्रोजन के oxide, carbon monoxide, carbon dioxide, ये सभी चारों सही हैं ऑप्शन इसमें, चारों इसमें सही हो जाएंगे। अगला कहता है कि अनाजों और तिलहनों के अनुपयुक्त रखरखाव और भंडारण के परिणाम स्वरूप आविषों का उत्पादन होता है। एफ्लाटॉक्सिन के नाम से जाना जाता है। सामान्यतः भोजन बनाने की आम विधि द्वारा नष्ट नहीं होते। एफ्लाटॉक्सिन किसके द्वारा उत्पादित होते हैं? तो फफूंदी के द्वारा, फफूंदी के द्वारा उत्पादित होते हैं। घरेलू, अगला आपसे पूछा गया घरे कई घरेलू उत्पादों जैसे गद्दों और फर्नीचर की गद्दियों में ब्रोमीन युक्त ज्वाला मंदकों का उपयोग किया जाता है। उसमें उपयोग उपयोग क्यों, उपयोग जो होता है क्यों चि, कुछ चिंता का विषय है, क्योंकि पर्यावरण में निम्नीकरण के कारण के प्रति उच्च प्रतिरोधकता है, वे मनुष्यों और पशुओं में संचित हो सकते हैं। तो ये सही है, मतलब दोनों सही है इसमें। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है कि हवा में तैरते हुए श्वसनीय गुण, श्वसनीय सूक्ष्म कणों का आकार होता है कितना? तो पाँच माइक्रोन से कम होता है, पाँच माइक्रोन से कम होता है। विभिन्न प्रकार की विभिन्न विभिन्न उत्पादों के निर्माण में उद्योग द्वारा प्रयुक्त होने वाले कुछ रासायनिक तत्वों के नैनो कणों के बारे में कुछ चिंता है क्यों?
वे पर्यावरण में संचित हो सकते हैं और जल और मृदा को संदूषित कर सकते हैं, सही बात है। वे खाद्य श्रृंखलाओं को प्रविष्ट हो, खाद्य श्रृंखलाओं में प्रविष्ट हो सकते हैं, सही बात है। और वे मुक्त मूलकों के रूप में उत्पादन को विमोचित कर सकते हैं, ये भी सही हो जाएगा, मतलब तीनों सही हो जाएँगे। अगला है विविध प्रदूषण, विविध, ठीक है, विविध प्रदूषण इसमें ही आता है। यहाँ से कौन कौन से क्वेश्चन बने, सीधे क्वेश्चन पे चलते हैं। कहता है कि कौन सा प्रदूषण कारक जैवीय रूप से अपघटित होता है, तो ये मल हो जाता है, मल तो अपघटित हो जाता है, बाकी तो नहीं होते हैं। 2012 में जनवरी के माह में वह कौन सी मौसमी कारक था जो उत्तर भारत में असाधारण ठंड का कारण बना? तो ये ला नीना हो जाएगा 2012। अच्छा, 2012 के मतलब क्या है यार इसका? अच्छा, बाद में पेपर हुआ होगा फिर यूपीएस यूपी 2010 में मेंस हुआ। अच्छा ठीक। सरसों के बीज के अपमिश्रक के रूप में सामान्यतः निम्नलिखित में से किसे प्रयोग में लाया जाता है? तो ये लाया जाता है आरजी, आर्जीमोन के बीज लाए जाते हैं, आर्जीमोन के बीज लाए जाते हैं। इंसिन इंसिनरेटर्स का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? कूड़ा कचरा को जलाने के लिए किया जाता है इंसिनरेटर, इंसिनरेटर्स का प्रयोग। उसके बाद में किसके संदर्भ में ताप अपघटन और प्लाज्मा गैसीकरण शब्दों का उपयोग किया जाता है? अपशिष्ट से ऊर्जा प्रौद्योगिकी के लिए किया जाता है। फिर कहता है निम्न कथनों पर विचार कीजिए, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, सल्फर के ऑक्साइड। फिर पूछा क्या गया? पूछा गया उपयुक्त में से कौन से उत्सर्जन ऊष्मीय शक्ति संयंत्रों में से कोयला दहन से उत्सर्जित होते हैं? तो ये सभी तीनों हो जाएँगे। ऊपर भी ऐसे क्वेश्चन एक था। फिर पूछा है घटना पूछी गई, इधर यौगिक पूछा गया, अम्ल वर्षा, फिर यौगिक, फिर क्लोरोफ्लोरोकार्बन, फिर प्रकाश रासायनिक धुंध, कार्बन मोनोऑक्साइड, हीमोग्लोबिन के साथ संयोजन सल्फर डाइऑक्साइड, फिर ओजोन परत का क्षरण, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। फिर इनको मैचिंग करानी है, तो मैचिंग करा लो भैया। मैचिंग का इधर दे रखा है इन्होंने। अम्ल वर्षा सल्फर डाइऑक्साइड यौगिक की वजह से होती है। फिर प्रकाश रासायनिक धुंध जो होती है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन्स के हीमोग्लोबिन के साथ संयोजन कार्बन मोनोऑक्साइड, ओजोन परत का क्षरण क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो जाएगा। उसके बाद में पूछा गया आपसे भारत में निम्नलिखित में से किसमें एक महत्वपूर्ण विशेषता के रूप में विस्तारित उत्पादक दायित्व आरंभ किया गया था? तो ई अपशिष्ट प्रबंधन 2011, ई अपशिष्ट प्रबंधन 2011।
अगला क्वेश्चन कहता है कि किसके अंगीकरण को प्रोत्साहित करने के लिए are to व्यवहार संहिता साधन उपलब्ध कराती है, करती है। तो इलेक्ट्रॉनिक पुनर्चक्रण उद्योग में पर्यावरणीय दृष्टि से विश्वसनीय व्यवहार के लिए are to व्यवहार संहिता संबंधित है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन आपसे कहता है क्या भैया सीएनजी के बारे में पूछा गया, तो कहता है क्या है इसमें? कहता है कि सीएनजी जो है, सीएनजी जो है आपकी वो उसमें क्या पूछा गया? पूछा गया सार्वजनिक परिवहन में बसों के लिए ईंधन के रूप में हाइड्रोजन संवर्धित सीएनजी का इस्तेमाल करने के प्रस्तावों के संदर्भ में विचार कीजिए। सीएनजी के इस्तेमाल का मुख्य लाभ कार्बन मोनोऑक्साइड के उत्सर्जन का विलोपन है, गलत है इसमें। ईंधन के रूप में हाइड्रोजन सीएनजी कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोकार्बन उत्सर्जनों को कम करती है, सही बात है। उसके बाद बसों के लिए ईंधन के रूप में सीएनजी के साथ हाइड्रोजन को आयतन के आधार पर पाँचवें हिस्से तक मिलाया जा सकता है, सही है। सीएनजी की अपेक्षा एच सीएनजी ईंधन को कम खर्चीला बनाती है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। तो आपके केवल दो और तीन ऑप्शन इसमें सही हैं, बाकी सब गलत हो जाएंगे। उसके बाद में आ, उसके बाद में अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया? अगला क्वेश्चन जल संरक्षण भी है, मतलब एक अलग टॉपिक है, इसको अलग नेक्स्ट वीडियो में कर लेते हैं। Thank you, thanks for watching. कैसा लगा वीडियो बताइएगा ज़रूर।